नमस्कार बहुत स्वागत है आपका जोतिश दुशा सत्य की राह में मैं हूँ आपके साथ आपका इश्टो फ्रेंड संतो संतोशी एक दिन आगे और इस माह का आज अंतिम दिन अगस्त महीना आज अंतिम दिन आज प्रातहकाल आधे घंटे मतलब भादर्पत लगने से पहले रक्षा बंधन जरूर बांधा जा सकता है यही आज वाला जो महूर्त है यह सबसे सर्वोत्तम महूर्त कहा जाएगा तो आज आप लोग राखी जरूर बांधें अपने अपने भाईयों को मैंने इसका विशेश मुहूर्त कलवाले कारिकर में बताया है क्या तिलक बनाना है तिलक में क्या मिलाना है इस पर भी हमने कलवाले राशी फल में सब कुछ डेटेल दिया है तिलक बनाने में हर राशी की माताएं बहने क्या मिलाएं आप वहाँ से इसको उठा सकती है आज हमसे आप मुलाकात कर सकते हैं गाजियाबाद में गाजियाबाद में मिलने के लिए आप लोग कार्याले के नंबर पर संपर्ख कर सकते हैं आईए सुर्वात करते हैं अब आज के जोतिश दिशा का सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग श्रावन माह पुनिमाती थी सुबह साथ बचकर पांच मिनट तक इसके बाद भात्रपद माह किश्र पक्ष्र प्रतिपदा आती थी लग जाएगी चंद्रमा कुम भराशी में पंचक लगा हुआ है नक्षत्र रहेगा आज का सत्विशा योग रहेगा सुकर्मा तद अनुचार दिनांक 31 अगस्त दिन गुरुवार गुरुवार को राहुकाल का समय क्रिपया नोट करने दोपहर देड़ से तीन इस समय कोई भी नए और शुबकाम का आरंभ आपको नहीं करना चाहिए और गुलिक काल का समय नोट कर लीजिएगा गुलिक काल का समय रहेगा प्रातहकाल 9 बजे से 10 बच कर 30 मिनट तक गुलिक काल में आप किसी भी नए और शुबकाम का आरंभ कर सकते हैं हर काम आपके बनते हैं और शुबता आपको अवश्य प्राप्त होती है अब सुर्वात करेंगे सबसे सटी गोचरिय तर्क के साथ भवश्यवानी आज चंद्रशनी का विश्योग है राहु के नक्षत्र में आज का चंद्रमा है तो आज जो भी आप लोगों को प्राप्त होने वाला है वो कुम्भ से संचालित होगा जहां चंद्रमा आज विराजबान है कुम्भ राशी में चंद्रशनी की यूति है आज और यही से आपके गोचर का फल निर्धारित होता है आएज जानते हैं सबसे पहले मेश राशी का राशी फल मेश राशी वालों के लिए आज का दिन लाब स्थान पे चंद्र और शनी की यूति के कारण लाब मार्ग प्रभावित करेगा लाब के रास्ते में मांसिक चिंता बढ़ सकती है ब्यापार के लिए समय अच्छा रहेगा रिस्क लेने की आज कूबत आपके अंदर जागरित होगी आज आप रिस्क ले सकते प्राइवेट सिक्टर के लिए बात करें तो मेहनत से भागना भारी पड़ेगा बॉस प्रशन रहेंगे अगर आप मेहनत करते हैं तभी आपका लाव आप तक पहुँच पाएगा महसूस हो सकता है बात प्राइवेट सिक्टर की करें तो आज यात्रा से भी आपको लाव बिलेगा क्योंकि चंद्रमा लाव स्थान पर हैं और चंद्रमा यात्रा के जनक होते हैं सरकारी छेत्रवालों के लिए परिणाम अनकूल रहेगा जो भी मेहनत आप कर रहे हैं उसका आपको पूरण अलाब बिलेगा दामपत्य जीवन पति-पत्नी के बीच ताल्मेल अनोखा है आज का दिन एक दूसरे के पति सहज भाव से अंतरंगता रहेगी लव लाइफ के मैटर पर थोड़ा सोच समझ कर निरड़े लेना होगा शनी की भी द्रिष्टी और चंद्रमा की भी द्रिष्टी आज पंचम भाव पर पढ़ रही है मांसिक परेशानी आज लव लाइफ में बढ़ सकती है स्वास्त के मामले में कमरदर्द की शिकायत घुटने की तकलीफ आज परेशान करेगा क्या उपाय करना चाहेगर आपकी राशी मेश है आज तीन पौधों में जल देना आपके लिए परम शुब होगा शुबरंग आपके लिए आज आस्मानी भागी प्रतिशत 52 ब्रिषब राशी चंद्रमा का संचरन आपकी राशी में आज दसम भाव में भी राजवान है चंद्रमा तेंथ हाउस में लिहाजा पढ़ाई के लिए समयन कूल नहीं है पंचम से छठे है शिक्षा नहीं हो पाएगी शिक्षा का प्रभाव आज कुछ नकारात्मक अपने आप हो रहा है किसी बात पर खास तौर पर मन बिचलित रहेगा आज का दिन चंचलता आपकी बढ़ रही है ब्यापार अच्छा रहेगा बिजनस में बहुत मेहनत करेंगे आज बिजनस की स्थती अनोखी रहेगी बिजनस में कुछ बहुत शुभ होने जा रहा है आज का दिन प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए सुपर मेहनत का रहेगा यात्रा से विशेश लाब होगा धन की स्थती सुद्रुन रहेगी सरकारी छेत्र की बात करें तो आज मानसिक तनाव हो सकता है कोई काम हाथ से निकल जाएगा बॉस के साथ विवादास्पद इस्थती आ रही है पति-पत्नी के बीच सब्तम से चोथे में चंद्रमा का संचरण केसी बाहरी तत्तुकाहस तक छेप इस्त्रिगों के लिए सौतन संताप पुर्शों के लिए इस्त्री का भटकाव आज प्रदर्शित हो रहा है अपने रिष्टे पर आपको फोकस करना होगा रिष्टे को समय देना होगा बात करें अगर स्वास्थ के मामले में तो आज माईगरेन की समस्या होगी बिशव राशी वाली लोगों को आज प्रियोग के तोर पर मादुर्गा के समक्ष घी का दीपक अर्पित कर दे शुबरंग आपके लिए आज पीला भागी प्रित्षत सत्ता बन मिथुन राशी आज का दिन मिथुन राशी वालों के लिए चंद्रमा का संचरल नवमस्थान पर है लेहाजा पढ़ाई के लिए तो समय ठीक रहेगा नवन भाव पंचम से पंचम होने के कारण सिक्षा में किसी तरह का दोश नहीं है लेकिन ब्यापार की बात करें तो यहाँ पर प्रभाव बहुत नकारात्मक हो सकता है बिजनस में कुछ भी इतना ब्यहतर नहीं है बिजनस को थोड़ा बल देना चाहिए प्राइवेट सेक्टर की स्थती सुद्रण भी है और मजबूत भी है प्राइवेट सेक्टर में आप अलग उचाईच होएंगे आपके लिए एक अलग तरह का आनन्द आएगा सरकारी छेतर की स्थती में आज कुछ च्छय होगा दसम से द्वादस चंद्रमा है गवर्मेंट सेक्टर में कुछ हाथ से काम निकल सकता है मिथोन राशी वालों को आज काम को पकड़ कर रखना होगा दामपत्र जीवन बिवाद की स्थती आज पैदा करेगा पत्रिपत्नी के बीच तालमेल की कमी दिखाई देगी छोटी छोटी बातों पर आज बिवाद की स्थती आ सकती है लव लाइफ बहुत अनकूल रहेगा परिश्थतियां एक दम से आपके पक्ष में हैं सकारात्मक्ता बनी हुई है स्वास्थ के मामले में आज हड्यों की समस्या यात्रा में चूट चपिट की संभावना और मांसिक विकार का योग बनता है उपाय के तौर पर आज किसी जरुरतमंद को दवा का दान शुब होगा शुबरंग आपके लिए आज पीला भाग्यी प्रतिशत पचपर करकराशी करकराशी वालों के लिए चंद्रमा का संचनर अश्टम भाव में आया है अब देखिए आठमा घर स्वतह दर्द का है आंतरिक दर्द गुप्त दर्द एक ऐसा दर्द जो हम किसी को बता नहीं सकते अश्टम में अगर शनी बैठे हैं तो आप कभी जीवन में अपने दर्द को किसी के समक्ष उजागर नहीं कर सकते बहुत गुप्त दर्द देते हैं तो आज चंद्र और शनी का विश्योग अश्टम भाव में है पढ़ाई नहीं हो पा रही है पढ़ाई में उतार चढ़ाओ बढ़ रहा है पारिवारिक विसंगतियों के कारण सिक्षा प्रभावित हो रही है ब्यापार अनुख्ठा है बिजनस में किसी तरह की समस्या नहीं बिजनस में जैसा आपने विचार किया उसी तरह से आपको काम मिल रहा है आज काम को विस्तार देने का भी संकेत मिलता है बात प्राइवेट सेक्टर की करें तो आप कुछ बड़ा प्राप्त कर रहे हैं प्राइवेट सेक्टर में आपके लिए कुछ बहुत बड़ा हो रहा है प्राइबेट सेक्टर वालों के लिए प्रभाव आपका बढ़ रहा है नौकरी में दक्षिर दिशा से आफर आएगा सरकारी छेत्र में आपके लिए आज नए रास्ते खुलेंगे प्रोमोशन की खुश खबरी आज मिल राएगी दसम से एकादस में चंद्रमा का संचनन आज सरकारी छेत्र वालों के लिए अवोग अस्त्र का कारे करेगा दामपत्त जीवन की बात करें तो सब्तम से दुती में चंद्रशनी की यूती वानी दोश पैदा कर रहा है करकराशी वालों के लिए वानी से कुछ गलत निकल जाएगा सोच रहे हैं कुछ निकल गया कुछ आपने बोला कुछ सामने वाले ने लिया कुछ और इसी स्थती के कारण दामपत्त जीवन का प्रभाव दूशित हो रहा है लव लाइफ मैटर यहां पर सुलश जाएगा जो भी दोनों के बीच बिवाद थे आज उनको सुलशाने का दिन आ गया है करण राशी वालों के लिए आज पती-पत्नी के बीच तालमेल जबर्दस्त बिठाया जा सकता है एक दूसरे किर्पती भावनात्म ग्रूप से आप मजबूती प्राप्त कर रहे हैं दामपत्य जीवन में लव लाइफ में दामपत्य जीवन में बस वाणी अंकुष और लव लाइफ में कोई अंकुष नहीं सबकुछ छुट्टा आपका प्रभाव बढ़ा हुआ है स्वास्त के मामले में करक राशी वालों के लिए बस केवल आज पेट से संबंधित दिक्रत होगी बाकी सब ठीक है क्या उपाय करना अगर आपकी राशी करक है आज करक राशी वालों को अपने कंठ पर हल्दी का तिलक लगाना शुब होगा शुबरंग आपके लिए बैगनी भागी प्रद्शत बावन फिफ्टी टू सिंह राशी दिनांक इकत्तिस अगस्त दिन गुरुवार पढ़ाई के मैटर सब्तम में चंद्रमा और शनी की यूत्ति के कारण थोड़े से प्रभावी होंगे पढ़ाई के मैटर में आज उतार चड़ाओ महसूस हो सकता है शिक्षा बहुत अच्छी तो नहीं है थोड़ा सा नियंत्रण में रहने की आवश्यक्ता है ब्यापार जबरदस्त है बिजनस में बड़ा प्रभाव है बिजनस की स्थती सकारात्मग है बिजनस में कुछ अच्छा चल रहा है उसी को आप गति दीजे प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो आज अनकूल परिस्थतियां है मैटर आपके पक्ष में है प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह का उतार चड़ाओ नहीं किसी बड़ी उपलब्धी की तरफ आप बढ़ रहे हैं आज काम आपका बनेगा साजेदारी में अगर कुछ ब्यापार वगर था तो उसमें थोड़ा ध्यान दीजेगा वैसे तो सरकारी छेत्र वालों की बात करें तो आज का दिन अनुकूल परिस्थित पैदा करेगा गवर्मेंट सेक्टर में दसम से दसम में चंद्रमा की उपस्थिती है तो तीन कारेच्षेत्र जो मिला कर हो गए प्राइवेट सरकारी और गौर्मेंट मतलब गौर्मेंट और ब्यापार तीनों कारेच्षेत्रों में आज का दिन हर जगह से आपको अरुकूलता दे रहा है कारेशेत्र में दबदबा कायम रहेगा लाभ के अउसर आपको प्राप्त होंगे दामपत्य जीवन भाया खेल तो सब्तमभाव में ही हुआ है चंद्रशनी का आज एक दूसरे के प्रती बड़ा दुराव पैदा हो रहा है छोटी छोटी बात पर विवाद बढ़ जाएगा लव लाइफ बहुत सकारात्मग है एक दूसरे के साथ कहीं घोमने टहलने का कारिक्रम बनेगा और समय एक दूसरे के साथ बहुत प्यार से बिताएगे स्वास्त के मामले में पेट की समस्या आखों की समस्या और किड्नी की समस्या हो जाएगे आज सिंग राशी वालों के लिए प्रियोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशी सिंग है तो आज उपाय के तोर पर सिरिहरी का ध्यान करना है ओम विश्णवे नमह ओम विश्णवे नमह ओम विश्णवे नमहन बस शुबरंग आपके लिए आज केसरिया भाग्यपत्षत 57 कन्याराशी आज कन्याराशी वालों के लिए चंद्रमा का प्रभाव छठे भाव से संचालित होगा छठा भाव गुप्त शत्रूओं का होता है रोग और रिड का होता है कर्ज यवं बंधन आदिका होता है शिक्षा भाव आपका बहुत सकरात्मक है पढ़ाई में तो कहीं किसी तरह का उठापटक नहीं है शिक्षा आप अच्छी तरह से पूरी करने जा रहे हैं कन्य राशी ब्यापार की बात करें तो उतार चड़ाओ शुबह है थोड़ी देर तक रहेगा लेकिन उसके बाद बिजनस आपका बढ़ जाएगा नक्षत्रस्वामी राहु अश्टम में बैठे हैं तो छे और आठ का संबंध कन्य राशी वालों के लिए आज बन रहा है लिहाजा कुछ बड़ा कर लेंगे लेकिन ओवर थिंकिंग आज न करियेगा बात करें प्राइवेट सेक्टर की तो आज रिस्क लेना आपके लिए भारी पड़ेगा उतार चड़ाओ बढ़ेगा काम में मन कम लगेगा बास के साथ विवाद की स्थिति आज बन रही है सरकारी शेत्र आपके लिए आज बहुत अनकूल रहेगा गौर्नमेंट सेक्टर में आपको मेहनत का पूरा परिणाम प्राब तो हो रहा है और बेस्ट पार्ट कि आपके लिए बड़े रास्ते आज परमपिता परमिश्वर की अनकमपा से खुलेंगे लव लाइफ बस अब समय दे दिजिएगा एक दूसरे के लिए रास्ते खुल रहे हैं आज लव लाइफ में किसी तरह की दिकत नहीं है स्वास्त के मामले में आखों की समस्या, घुटने की समस्या और बैक की प्राबलम हो सकती है क्या उपाय करना चाहिए अगर आप की राशी कन्या है ओम दुम दुरगाये नमह ओम दुम दुरगाये नमह ओम दुम दुरगाये नमह ओम जैनती मंगला काली बद्रकाली कपालिनी दुरगाच्छमा शिवाधात्री स्वाह स्वधा नमोस्तते ओम दुम दुरगाये नमह ओम दुम दुरगाये नमह ओम दुम दुरगाये नमह तीन बार पहले तीन बार बाद में और बीच में जैनती मंगला काली का मंत्र बोल दीजेगा ना बोल पाएं तो दस बार यही सुन लिजेगा हमारा बोला हुआ काम पूरा शुबरंग आपके लिए सफेद भाग प्रतिशत तिरपन 53 कन्य राशी के बाद बाखी बची राशीों की जानकारी दें आपको लेकिन बता दें कि आप हमसे कब कहा मुलाकात कर सकते हैं और 7 अक्टूबर से 14 अक्टूबर गयाजी में आप हमारे साथ पित्रों की शान्ती के लिए अपना योगदान दे सकते हैं गयाजी में हम उपस्थित रहेंगे आप लोग के साथ रहेंगे और आप लोगों की उपलब्धियों के लिए रहेंगे अगर अब तक आप पित्रों की शान्ती नहीं करवाएं हैं तो आपके पास एक बड़ा मौका है आप तुरंत संपर्क कर लीजेगा और देखिए इन सब की एक जलक हम यू गए और यू आए आए आपको बताते हैं संतोशी जी के अगामी कारिक्रम के बारे में तीन और चार सितंबर को चंडीगण, नौ और दस सितंबर गुहाटी, पंधरा और सोला सितंबर लखनओ, सत्रा और अठारा सितंबर पटना 19 और 20 सितंबर सिली गुडी, 21 और 22 सितंबर कोलकत्ता, 23 और 24 सितंबर रांची, और 25 और 26 सितंबर सत्ना में आप संतोशी जी से मिल सकते हैं मिलने के लिए 9910291850 पर अभी कॉल करें या 9999024099 पर वाटसप करें वीडियो कॉल की सेवा भी उपलब्ध है एक बाई फिर से आप सबका बहुत स्वागत है देख रहे हैं आप लोग जोतिश दिशासत्तिकीरा सबसे सटीक भविश्यवारी गोचर के तरकों के साथ आप सब के सामने सबसे विस्तार से सिर्फ यहां मिलता है इसलिए आप लोगों से कहते हैं कि अपने रिष्टेदारों को भी आप लोग इसे फरवर्ड किया करिए जिससे उनका भी दिन शुभ हो और उन्हें भी जोतिश्विज्यान का लाम मिले और आपको दुआ मिले आशिरवाद मिले आईए चर्चा कर लेते हैं अब तुलाराशी की तुलाराशी वालों के लिए ये संचरन चंद्रमा का गोचर पंचम भाव में है जो एक आदस भाव पर दृष्टी डाल रहा है पंचम भाव ऐसे भी सिक्षा आदिका ही होता है लिहाजा आज पढ़ाई तो आपकी बहुत अनोखी है और बहतर है सिक्षा में किसी तरह का दोश नहीं है पढ़ाई आप बहुत अच्छी कर रहे हैं चर्चा ब्यापार की करें तो यहाँ पर लाव के लिए आप कुछ गलत रास्ते अख्तियार करेंगे आज शनी की दृष्टी है न एका दस पर एंगल देखिए यह है अतिंद्रिय ज्यान यहाँ पर भगवान कुछ हमें बताता है और भाई साब तुला राशी है न मतलब चैलेंज कर रहा हूँ ठोक कर चैलेंज कर रहा हूँ आप शाम को मिलाईएगा और आप आज हुक एंड कुरुक न अपनाएं तो कहिएगा आज आप लाव के लिए गुप्त रास्ते अख्तियार कर सकते हैं ब्यापार में लाव मार्ग आपका आज प्रसस्त हो रहा है बलोशन देव महराज की जय आज आपका दिन लाव स्थान को मजबूती प्रदान करेगा लाव मार्ग आपका आज मजबूत होगा ब्यापार थोड़ा सा गति दीजिएगा और रुके धन की प्राप्ति के लिए प्रयास करिएगा दो चीजें आपको ध्यान देना है बात अगर प्राइवेट सेक्टर की करें तो आपके लिए आज कुछ बड़े मैटर खुल रहे है आज काम में मन कम लगेगा बास के साथ किसी पुराने विवाद पर आज बहस हो सकता है मामला आपके हाथ से बाहर जा रहा है कई तरह की चिंताएं हो सकती है सरकारी छेतर में इस्थती आपके अनुसार है गवर्मेंट सेक्टर बहुत स्टॉंगली आपके लिए आज हेलफुल रहेगा गवर्मेंट सेक्टर आप पर आज महरवान रहेगा किसी तरह की दिक्कत आज गवर्मेंट सेक्टर में नहीं होगी आज का दिन सरकारी छेतर वालों के लिए वर्क लोट को बहुत इसली हैंडल करने का है मैरियन लाइफ की बात करें तो सब्तम से एकादस भाव में चंद्रमा बैठे हैं बच्चों को ले करके आज कुछ विशेश लाब होगा दामपत्ते सुख बढ़ेगा आज तुलाराशी वाले महलाओं को अपने पती में परमेश्वर का ही सुख दिखेगा परमेश्वर का ही अक्स दिखेगा लव लाइफ यहाँ पर विकार आ रहा है यहाँ इस्थती बहुत अच्छी नहीं है यहाँ पर विकार आएगा क्योंकि पंचम में ही विश बना है आज गोचर में पंचम भाव में ही विश बना है और पंचमेश स्वग रही हैं लेकिन वक्री है तो तुलाराशी वालों के लिए कुछ दिन के लिए आज हो सकता है कि एक दूसरे को लव लाइफ में ब्लॉक कर दे अस्थाई नहीं है यह अस्थाई है स्वास्थ के मामले में माइगरेन और घुटने की तकलीफ हो सकती है क्या उपाय करना चाहिए तुलाराशी वालों के लिए ओम गंगणपते नमह ग्यारह बार इसका जाप कर लिजेगा शुबरंग आपके लिए आज औरेंज भाग्य प्रतिशत पच्पन व्रिश्चिक राशी बहुत अनोखा दिन है शुक्षा छेत्र के लिए आज दिब्य है चतुर्थ भाव में आज आपके चंद्रशनी की यूती है पंचम से द्वादस पढ़ाई में मेहनत लगेगा हला कि बहुत ठके ठके से महसूस करेंगे लेकिन फिर भी सिक्षा आपकी आज चलेगे सिक्षा में किसी तरह का दोश नहीं है ब्यापारिक दिश्ट कोण से समय आज थोड़ा सा उल्टाओ चढ़ाओ वाला रहेगा लेकिन बिजनस में आप आगे बढ़ जाएंगे परिस्थतियों को आप साध लेंगे बिजनस आज गति प्राप्ट करेगा आपका प्रभाव आज अनकूल रहेगा प्राइवेट सिक्टर वालों को थोड़ा सोच समझकर निर्णा लेना होगा उतार चढ़ाओ बढ़ सकता है अपने आप पर काबू रखें अगर प्राइवेट सिक्टर में जॉब कर रहे हैं तो आप परिवर्तन के लिए आज विचार न करिएगा चतरत भाव में चंदरशनी का विश्योग है आज सरकारी छेत्र में शनीदेव का प्रभाव चुकि दसम भाव पर बढ़ रहा है आज और चंदरमा साथ में हैं दसम पर सत्रुद्रिष्टी से सनीदेव देख रहे हैं मन मुटाव की स्थती आ सकती है बॉस के साथ आज किसी पुरानी बात को लेकर के आज विवादास्पद स्थती आ सकती है आज कारिछेत्र में दुराव आएगा थोड़ा साथानी बरतने की आवशक्ता है बात करें अगर दामपत्य जीवन की तो पति-पत्नी के बीच तालमेल की आज मजबूती रहेगी एक दूसरे में आज मजबूती रहेगी आज का दिन पति-पत्नी एक दूसरे को समर्पित भाव से देखेंगे लव लाइफ यहाँ पर मैटर गरबर होगा पंचम से द्वादस में चंद्रमा है आज प्रेम का च्छय है आज कोई सेंध लगाएगा आज एक दूसरे के लिए भाव नहीं पैदा होगा कुछ न कुछ बात ऐसी आएगी जो परेशान करेगे स्वास्त के मामले में आज का दिन आखों की समस्या देगा क्या उपाय करना चाहिए प्रियोग के तौर पर आज की दिन को शुब करने के लिए अच्छा हाँ और हर्ट की प्राब्लम भी हो सकती है चतुर्थ में है न शनी चंद्रमा चतुर्थ भाव चाती का होता है प्रियोग के तौर पर आज दिश्चिक राशी वालों को दाहिने हथेली पर सर्सु का तेल लेकर किसी पौधे के नीचे डालना शुब होगा शुबरंग आपके लिए आज गुलावी भाग विप्रत्शक 52 धनुराशी बहुत सकरात्मक प्रभाव आपका है पढ़ाई अच्छी कर रहे है शुख्षा में आपका प्रभाव बढ़ रहा है शुख्षा के छेत्र को आज उचाई छुएंगे शुख्षा में कुछ बढ़ा होगा ब्यापार के लिए क्या करें बिजनस में मैटर थोड़ा सा गरबर हो सकता है थर्ड हाउस में आपके चंद्रमा है आज दसम से नवम में है भागी के सहारे बैठने का मन करेगा इक्षा ही नहीं होगी कि काम करें तो बिजनस कहां से चलेगा भहिया आज धनुराशी वालों का व्यापार प्रभावित होगा ग्राह कम आएंगे मन खिन रहेगा शाम को मन बड़ा उचाट उचाट सा हो जाएगा प्राइवेट सेक्टर के लिए अगर बात करें तो धनुराशी वालों को आज मेहनत से भागना भारी पड़ेगा आज इस्थतियां धन की तो अच्छी है लेकिन आपको मेहनत जबरदस्ट करना होगा आज का दिन नई नौकरी के लिए प्रयास सफल होने का है सरकारी छेत्र में यात्रा से लाब बॉस की प्रशनता नया वर्क लोड बढ़ेगा छुट्टी आद के लिए पैरवी आज कर सकते हैं काम आपका बन जाएगा कुछ कोर्ट कचाहरी के मैटर अगर हुए थे तो उसको आज सुझाने का प्रयास करें दाबत्य जीवन सब्तम से नवम में चंद्रमा है तो किसी भी चीज को समय पर आज नहीं छोड़ना है आज इनिशियेट करना है मैरेड लाइफ के मैटर पर ध्यान दिजेगा जैसे अगर कोई बात पति-पत्नी के बीच में आ गई है तो आप वेट न करिए कि चार-चे दिल रुख जाएं अपने आप समझ में आएगा नहीं आज इनिशियेट करिए छेडी तो मामला बन जाएगा आज देखिए इतना गहराई से मैं बता रहा हूँ क्योंकि भाग्य है न तो भाग्य के सारे छोड़ेंगे शनी वहां छोड़वा सकता है संभावना है लव लाइफ बम बम आज गुपतलाव है डेट ओट पर जाने की संभावना है अंतरंगता क्लोजनेस बढ़ेंगे स्वास्थ धनुराशी कमरदर्द और लीवर की प्रॉब्लम है उपाय के तोर पर आज किसी जरुरतपंद को हरी सबजी का दान करना शुब होगा शुबरंग आपके लिए आज आसमानी भाग्य प्रतिशत मकर राशी दिनांक 31 अगस्त दिन गुरुवार चंद्रमा दुती भाव में आपकी विराजमान है शिक्षा की इस्थती हर कदम पर आपके लिए लाभदायक है पढ़ाई आप बहुत शुब इस्थती में कर रहे है शिक्षा बहुत अच्छी आ चल रही है वाणी में ओज आएगा तेजी आएगी ब्यापार की बात करें तो बिजनस गजब का उठ रहा है बिजनस में आपको अच्छे अवसर मिल रहे हैं बिजनस का लाभ आपको अनोखे अंदाज में मिलेगा हर कदम पर आपके लिए आज नए कुछ न कुछ प्रभाव मिलेंगे प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो दुती भाव के चंद्रमा की स्थती दसम से पंचम में है लिहाजा आज धन लाभ तो होना ही होना है बॉस से अगर कुछ लेने के लिए विचार किये थे तो आज आप मांग सकते हैं प्राइवेट सेक्टर में आपके लिए कुछ आज बड़ा और नया रास्ता खुलेगा नई नवकरी की संभावनाओं को भी तलाशने के लिए दिन उत्तम है सरकारी छेत्र की बात करें तो आज का दिन गॉर्मेंट सेक्टर में बहुत अनकूल रहेगा दामपत्य जीवन के लिए आज थोड़ी सी दिक्कते हो सकते हैं मकराशी की महिलाओं के लिए जिम्मेदारी अचानक से बढ़ रही है प्रभाव आपको बढ़ाना पड़ेगा मकराशी वालों को आज प्रभाव बढ़ाना पड़ेगा दामपत्य जीवन में अपना वर्चस्व बढ़ाना पड़ेगा मतलब शक वगरे कि दम न करिएगा लव लाइफ यहां इस्ततियां ठीक है समझदारी से काम करेंगे और काम आपका बन जाएगा स्वास्त के मामले में आज का दिन किटनी की समस्या हो सकती है क्या उपाय करना चेगर आपकी राशी मकर है आज मकर राशी वालों को प्रियोग के तोर पर शिवलिंग पर शेहद चढ़ाना शुब होगा शुबरंग आपके लिए आज सफेद भाग्य प्रतिशत सत्तावन कुम्भ राशी आपकी ही राशी में आज चंद्रमा संचरण कर रहे है दिन आपका ही है बिंदाज रहिएगा सद भिशा नक्षत्र है तृतिय भाव में आपके नक्षत्र स्वामी बैठे हैं आज के गोचर के पढ़ाई में जल्दी बाजी घातक है कोई प्रश्ट पत्र आदी अगर देना होगा इंटर्व्यू आदी देना होगा तो आप थोड़ा ठहर कर काम करिएगा शनी और राहु यही चाहते हैं सिक्षा आपके लिए अनकूल है पढ़ाई में किसी तरह की समस्या नहीं है बात ब्यापार की करें तो आज बिजनस का समय कहा जाएगा बिजनस अच्छा चलेगा अनकूलता बिजनस की मामले में बनी होई है कारिच्ष्टर में आपका दबदबा रहेगा आपका प्रभाव आपका बर्चस्व बढ़ा हुआ है प्राइवेट सेक्टर में आज का दिन यात्रा से लाव देगा आज कहीं नई जगह जो है जो है जौइनिंग औगरे के लिए कदम बढ़ा सकते हैं कुछ पुराना प्रभाव उसको बढ़ाने की आवश्यक्ता है जितना अपने आपको मजबूती ला सकते हो उतना लाएं दामपत्य जीवन पत्नी और पत्ती के बीच तालमेल की थोड़ी बहुत कमी अब कुम्भराशी है साथवे में इस्थतियां वैसे भी बस सूर्य के साथ थोड़ा सा नोग जोग तो रहेगा शनी की दृष्टी है तो मैरिड लाइफ बहुत अच्छी नहीं है लव लाइफ की बात करें तो आज का दिन बुद्ध के सकारात्मक प्रभाव के चलते सब कुछ बहुत शुब है प्रभाव आपका अच्छा रहेगा मैरिड लाइफ लव लाइफ और अब आईए जान लेते हैं आपके लिए खास स्वास्थ के मैटर पर आज कुम्भ राशी वालों को जुखाम खासी के साथ साथ भैक की प्रॉब्लम हड्डियों की दिक्कत हो सकती है प्रियोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशी कुम्भ है ओम नमह शिवाय का ग्यारह वार चाप करेगे शुबरंग आपके लिए आज नीला भाग्य प्रद्शद पच्पन अंतिमराशी मीन समय अनकूल रहेगा पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही है शिक्षा में किसी तरह का दोश नहीं ब्यापार वेहतर चल रहा है बिजनस में रुके कारे घतिमान हो रहे हैं बिजनस को आज आप बहुत तेजी से लेकर जाएцен आज का दिन ब्यापार में आपके लिए बहुत अनकूलता देगा क्योंकि आप मेहनत बहुत करेंगे आपकी मेहनत का परिणाम आज आपको दिखेगा दसम से तृती अर्थात 12 स्थान पर चंदरशनी है प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो आज काम में मन नहीं लगेगा आज किसी ने किसी बात पर उतार चड़ाओ और समस्याएं अचानक आपके समक्ष उपस्थित हो जाएंगे प्राइवेट सेक्टर में कुछ सरकारी मशीनरी से भी जो है उलजन बढ़ेगी आज सरकारी छेत्र की बात करें तो आज यहां पर खास मेहनत आपको बढ़ाना होगा गौर्मेंट सेक्टर आपके लिए शुब प्रभाव तभी दे पाएगा जब आप मेहनत बढ़ाएंगे दामपत्य जीवन में सब्तम भाव का स्वामी बुध अच्छी पोजीशन पर है तो यहां से संतुलन बनेगा सब्तमेश के कारण अन्यथा सब्तम से छठे में चंद्रशनी की युती आज बेड पर रात में बेड पर विस्तर पर युद्ध तैं मीन राशी वालों को आज विस्तर पर युद्ध तैं सोच समझ करके वानी को खोलिएगा लव लाइफ संतुलित है अवसर देगा प्रपोज करिए बिवाह की चर्चा जरूर कर लीजे स्वास्त के मामले में कमरदर्द और पेट की समस्या हो सकती है प्रयोक के तोर पर मीन राशी वालों को अम अम तीन बार इसका जाब कर लीजे शुवरंग आपके लिए आज स्लिटी भागी प्रतिशत 51 गोचर के द्वारा कैसे हमें फल मिलता है इसका विस्तार से हमने आपके समक्ष चर्चा किया पहले आईए जान लेते हैं आज का सक्सस की उल्टे हाथ के इंडेक्स फिंगर में सरसो का तेल लगा कर अपने कंठ को छू दे और ओम ब्रिम ब्रहस पतए नमह तीन बार इसका जाब कर लिजे काम पूरा आगे बढ़ेंगे और अब जानेंगे आज का भाग्याक्षर दिनाग 31 अगस्त दिन गुरुवार का भाग्याक्षर मेश भाग्याक्षर ब्रिशब हाँ मिथुन साग्षर कर्क छोटा आप सिंग वाग्षर कन्या चा तुला पाग्षर ब्रिश्चिक था धनू गाग्षर मकर हा कुम्भ वाग्षर मीन दा ये आपके शुब भाग्याक्षर जिन्हें सादे चोकुर कागज पर लिख कर अपने पास रख लिजे 24 गंते के लिए रखना है कल वाले भाग्याक्षर को दो भागों में करकर किसी पौधे की नीचे डाल दीजेगा काम पूरा हो जाएगा अनोखे अंदाज में आपको लाब मिलेगा आईए आगे वरते हैं और अब जान लेते हैं आज का इस्पेशल महा इस्पेशल शुब आयुश्मान भवह दिनांगी कत्तिस अगस्त को पैदा हुए लोगों को हारदिक शुब काम नाए जनम दिन मबारक हो क्या रहेगा इस्पेशल आपके लिए पुरे वर्ष को शुब करने का उपाय तीन बच्चों को खाना खिला दीजेगा दो बच्चों की सिक्षा में मदद कर दीजेगा और इसके बाद किसी जरूरत मंद को पाठ पुस्तक आदि भी दे दीजेगा काम आपका पूरा हो जाएगा अब जाल लेते हैं इस्पेशली जिसका आज मेरे जैनवर्सरी है पति-पत्नी मिलकर पीपल की तीन परिक्रमा कर लें क्लॉकवाइज दो जरूरत मंदों को भोजन कराके वस्त्र आदे दे किसी मंदिर जाकर रुद्रा भी शेक करवाएं और पुजारी जी को वस्त्र आदे से शुशोभित करें बस काम पूरा हो जाएगा बहुत आभार आपका वेक्त करते हैं हमें अनुमत दीजेगा लेकिन जाते जाते फिर से आपको बता दे तीन और चार सितंबर को हम मुलाकात करेंगे आपसे चंडिगर में उसके बाद गोहाटी और फिर लखनव से लेकर सतना तक किन-किन शहरों में आ रहे हैं बता दूँ आपको लखनव, पटना, सिलिगोरी, कलकत्ता और कलकत्ता के बाद राची, राची के बाद सतना और सतना से फिर गाजियाबाद ये सितंबर महीने के टूर है, वैसे संभावना है कि हम मुंबई पूने भी सितंबर लाश्ट में आ जाएं, तो अपॉइन्मेंट हर शहर का आप लोग लीजिए, बस देर मत करिएगा, समय जारी है और हाँ गयाजी में भी बुकिंग चल रहा है, अगर आप पितरों की शांती चाहते हैं, तो 7 अक्टूबर से 14 अक्टूबर बड़ा मौका है, और ये पांचमा सत्र है, जब आप गयाजी में मिलकर हमारे साथ अपने पितरों की शांती की व्यवस्था कर सकते हैं, अनुमत 9 और 10 सितंबर गुहाटी, 15 और 16 सितंबर लखनौ, 17 और 18 सितंबर पटना, 19 और 20 सितंबर सिली गुडी, 21 और 22 सितंबर कोलकत्ता, 23 और 24 सितंबर रांची, और 25 और 26 सितंबर सतना, में आप संतूशी जिसे मिल सकते हैं, मिलने के लिए 9910291850 पर अभी कॉल करें, या 9999024099 पर वाटसप करें, वीडियो कॉल की सेवा भी उपलब्ध है, सब्सक्ते हैं, पर अजशी कुल करें, फिर् 02 और 23 सितянं सकते हैं, वाटसि जिए 1 दungkin 14 और 25 और 21 सितंबर के लございます,